दोस्तों, आप सब्जी की खेती करते हो तो आपने देखा होगा कि मिर्च, टमाटर, खीरा, भिंडी, आलू वगैरह में पत्ते ऊपर की तरफ मुड़ने लगते हैं या फिर नीचे की तरफ मुड़ने लगते हैं, कर्ल सा हो जाता है, बढ़वार रुक जाती है, फल फूल पैदावार कम होने लगती है, पत्ते बीच बीच में पीले भी होने लगते हैं, पत्तों में हरापन कम होने लगता है, मरोड़िया लग जाता है, वायरस का अटैक आ जाता है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा होता है जब रस चूसने वाले कीट होते हैं ना, जो एफिड हो गया, जैसिड हो गया, थ्रिप्स हो गया, माइट्स हो गया, पत्तों से रस चूसने लगते हैं और ये इतने छोटे होते हैं कि नंगी आंखों से हम देख नहीं सकते। मिर्च में जब थ्रिप्स पत्तों से रस चूसते हैं तो पत्ता ऊपर की तरफ मुड़ता है और जब mites का अटैक आता है तो पत्ता नीचे की तरफ मुड़ता है। ये सब पत्तों में हरापन होता है ना, जो क्लोरोफिल कहते हैं, वो कम हो जाता है, तो प्रकाश संश्लेषण क्रिया कम हो जाती है, फूल फल बड़वार कम हो जाती है। इस समय शुरू में अगर ध्यान ना दिया जाए तो ये वायरस इन्फेक्शन जो है ना, मरोड़िया बोलते हैं जिसको, इसका फैलाव बहुत ज़्यादा हो जाता है। एक बार वायरस मरोड़िया आ गया तो रस चूसने वाले कीट होते हैं ना जो, वो वायरस वाले पौधों से, पत्तों से रस चूसकर दूसरे पौधों पर वायरस को फैला देते हैं। सारा खेत वायरस ग्रस्त हो जाता है, फिर इसको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता है। आज की मेरी इस वीडियो का मकसद आपको ऐसी दो दवाइयाँ जो अगर वायरस आ गया तो उसको भी कंट्रोल करेगी, साथ में फैलने नहीं देगी। थ्रिप्स, mites, एफिड, जैसिड, रस चूसने वाले कीटों को भी कंट्रोल करेगी। ये दवाइयाँ हैं, एक तो है जी ये virus G, आप देख रहे हो, और दूसरी है ये miticide. दोनों दवाइयाँ जैविक हैं। मैंने पिछले साल अपने आलू की फसल के ऊपर बीज वाले खेत में इसको प्रयोग किया था, इन दोनों को प्रयोग किया था, अच्छा रिजल्ट मिला था। मिर्च की फसल पर इन दोनों दवाइयों का असर तुरंत होता है। वायरस और रस चूसने वाले कीटों का प्रकोप मिर्च पर बहुत ज़्यादा होता है। अगर ध्यान ना दिया जाए तो सारी फसल की एक तुड़ाई, तीन चार तुड़ाइयाँ ही सारी होती हैं मिर्च के ऊपर, एक तुड़ाई का नुकसान हो सकता है। ये जो दो दवाइयाँ मैंने आपको जो बताई हैं, इनका सही समय पर अगर शुरू में ही स्प्रे कर दें तो फसल की बढ़वार, फल फूल बहुत ही ज़्यादा आते हैं। हमारी फसल जो होती है ना, वो बहुत कीमती होती है। ये जो बीमारी है, इस बीमारी से क्वालिटी और पैदावार ख़राब होती है। नए फूलों का बनना कम हो जाता है, मिर्च का साइज़ छोटा हो जाता है, मंडी में रेट कम, बड़े नुकसान से बचने के लिए virus G और miticide को मिलाकर 15 से 20 दिनों के बाद स्प्रे करते रहो। ये virus G और ये miticide दोनों के दोनों जो है ना जैविक उत्पाद हैं, किसी भी फसल में प्रयोग कर सकते हैं। मेनली वायरस और रस चूसने वाले कीटों को रोकने का काम करते हैं। स्प्रे के बाद नए पत्ते वायरस रहित होते हैं। इनका स्प्रे जो है ना आपने सुबह या शाम को ही करना है, ज़्यादा गर्मी में प्रयोग नहीं करना, धूप में नहीं करना। अच्छा, ये जो virus G है ना, इसकी डोज सिर्फ 100 ml है, 100 मिलीलीटर प्रति एकड़ करना है। 120 से 150 लीटर पानी में घोलकर पत्तों को अच्छी तरह से तर कर दो।
अब जैसा कि आपको बताया कि मैंने ये जो वायरस होता है ना, जो एक पौधे से दूसरे पौधे में रस चूसने वाले कीटों से ही फैलता है, तो इनका कंट्रोल करना भी ज़रूरी है। आपको virus G के साथ मिलाना है miticide, और miticide की डोज है 250 मिलीलीटर प्रति एकड़। इसको भी 150 लीटर पानी में आपने स्प्रे करना है, पर एकड़ करना है। और ये जो miticide है ना, ये भी जैविक है। इसके अंदर जो है ना azadirachtin है, नीम का तेल होता है जो, और धतूरे का रस है, एक्सट्रैक्ट है। ये बहुत ज़्यादा प्रभावी है। सभी प्रकार के रस चूसने वाले कीट जो होते हैं ना, थ्रिप्स हो गए, वाइट फ्लाई हो गए, एफिड, जैसिड्स, माइट्स, सब पर काम करता है। अब ये जो कंपनी है ना, किसान फॉर यू कंपनी है, इसने हम किसानों के लिए बहुत बढ़िया एक सुविधा दे रखी है। हम कंपनी के कस्टमर केयर नंबर 98265-75663 पर फ़ोन करके virus G और miticide अपने घर मंगवा सकते हैं। सीओडी लिखा हुआ है, सीओडी का मतलब कैश ऑन डिलीवरी, पैसे दवा मिलने के बाद देने पड़ेंगे आपको। अच्छा, आप इसी नंबर पर आप व्हाट्सअप करके भी मंगवा सकते हो। वैसे ये प्रोडक्ट्स जो है ना, अमेजन पर, एग्री बेगरी पर, बिग हार्ट पर भी आप ऑर्डर देकर घर मंगवा सकते हो।
इन सब का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां पर क्लिक करके अपने एड्रेस पर अपने घर मंगवा सकते हो। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Thank you जी।